मैं खुला कहता हूँ पायलट साहब के साथ हूँ तो मैं बॉर्न एंड ब्रॉटअप कांग्रेसी हूँ, मेरे खून में कांग्रेस है। आज भी मैं उनके साथ खड़ा हूँ, मैं गर्व से कहता हूँ उनके साथ खड़ा हूँ, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हैं सचिन पायलट को लेकर कि इस जो हाल में विधानसभा के चुनाव होने हैं उसमें क्या रो, रोल रहेगा, भूमिका क्या रहेगी उनकी। और दूसरा, आप पायलट समर्थक भी माने जाते हैं कई बार, और दूसरा एक और बड़ा महत्वपूर्ण बिंदु हो जाता है भीनमाल को लेकर, क्योंकि भीनमाल को लेकर जिले की बात हमेशा उठी है। जब सांचौर को जिले की सौगात मिली तो भीनमाल में धरना प्रदर्शन भी हुए, उस दौरान भी आपने अपने बयानों में कहा था। क्या लगता है पायलट की भूमिका क्या रहेगी, आप उनके समर्थक माने जाते हैं और भीनमाल के जिले को कैसे देखते हैं?
देखिए, सबसे पहले तो मैं बॉर्न एंड ब्रॉटअप कांग्रेसी हूँ, मेरे खून में कांग्रेस है। नेता AshokGahlot जी, पहले मेरे पे ठप्पा AshokGahlot जी का था कि ये तो सीएम साहब के व्यक्ति हैं। 2014 में राजस्थान की राजनीति में सचिन पायलट जी ने प्रवेश किया और मैं उस व्यक्ति की इज्जत करता हूँ कि 2014 से लेके आज दिन तक जब से मेरा संपर्क हुआ उनसे, वो व्यक्ति मुझे मान और सम्मान और इज्जत देते हैं और इज्जत के बदले इज्जत देना हमारा फ़र्ज़ है। और मैंने जब वो प्रदेश अध्यक्ष थे, मैंने उनकी टीम के रूप में काम किया, तो आज भी मेरे उनसे प्रगाढ़ संबंध है, आज भी मैं उनके साथ खड़ा हूँ, मैं गर्व से कहता हूँ उनके साथ खड़ा हूँ, इसमें कोई दो राय नहीं है। इसका मतलब ये नहीं कि मैं AshokGahlot के खिलाफ हूँ। AshokGahlot जी भी तो हमारे बड़े नेता हैं, पार्टी के बड़े नेता हैं, मेरे दो पीढ़ियों के उनसे संबंध रहे हुए हैं। ये जनता में परसेप्शन बना दिया जाता है कि ये तो AshokGahlot जी के खिलाफ हैं, पायलट साहब के साथ हैं। मैं खुला कहता हूँ पायलट साहब के साथ हूँ तो अशोक जी के खिलाफ थोड़ी हूँ मैं। AshokGahlot जी हमारे मुख्यमंत्री हैं, उनके पास विस्तृत अनुभव है, उनके साथ भी हमने काम किया है। तो ये लोग बनाते हैं बातें।
क्या इससे दिक्कत आती है? मान लो कोई पायलट गुट का आपको कह रहे हैं, पहले आप कह रहे हैं जैसे कि गहलोत गुट का कह रहे हैं, दिक्कत आती है जब एक ही राज्य में दो बड़े नेता हो तो क्या दिक्कत आती है इसी तरह की पार्टी में?
ये तो हर पार्टी में होता है। सिस्टम में नेता होते हैं, नेताओं के साथ फॉलोअर्स होते हैं, और नेता जितना नहीं करते हैं उतनी मीडिया और <laughs> समर्थक उस चीज़ को फैला देते हैं। मैं तो एक चीज़ मानता हूँ कि आप अपनी जगह सही चलो, सही रास्ते पे चलो, आपकी पहचान अपने रूप में बनेगी। समरजीत सिंह अगर खुद की पहचान अगर 20-25 साल में जीवन में नहीं बना पाया तो उसने राजनीति में किया क्या? राजनीति में व्यक्ति को अपना चरित्र डेवलप करना चाहिए, अपने सिद्धांत डेवलप करने चाहिए, और नेता भी आपकी इज्जत तब करेंगे जब आप में मादा होगा, आप में दम होगा, आप अपने बात के धनी होंगे। मैं कह सकता हूँ मेरे को दोनों नेता अगर कोई भी कह दे कि समरजीत सिंह कभी झूठ बोलता है, किसी की गलत बात करता है, किसी की आगे पीछे करता है, क्योंकि मैंने इन चीज़ों में नहीं दिया। सम्मान मैं सबको देता हूँ। सीपी साहब भी, सीपी जोशी जी भी हमारे प्रदेश अध्यक्ष थे, उनके साथ भी काम करने का मौका मिला। तो सबके साथ काम करने का मौका है। और इसमें अगर ठप्पा लगा दिया जाए कि ये तो इन्हीं के साथ है कि इन्हीं के साथ है, और जिनके भी साथ रहा है उनके साथ मैंने कभी जीवन में छोड़ा नहीं है। मैंने संबंध बनाए हैं, संबंध तोड़े नहीं है किसी के साथ में।